बिहार में आज RJD के कार्यकर्ता कह रहे हैं कि जब 26 सीट वाले राज्य से PM हो सकते हैं तो 40 सीट वाले बिहार से क्यों नहीं।
RJD के दफ्तर में इस वक्त मौजूद है, नेताओं से बात करते हैं, कार्यकर्ताओं से बात करते हैं। ये बताएं सर, आपसे शुरुआत करते हैं, क्या उम्मीदें हैं वाकई जो विपक्षी एकता को एक सूत्र में पिरोने की कोशिश कर रहे हैं nitish kumar, वो बन पाएगी? आपको लग क्या रहा है कार्यकर्ता के तौर पर?
एकदम बन पाएगी, एकदम सभी महागठबंधन के जितने भी घटक दल है सब लोग एक जगह होगा और दिशा जो है देश को एक दिशा मिलेगी पाटलिपुत्र के धरती से। जिस इस समय जो है कि समय मौर्य काल में यहाँ से चंद्रगुप्त मौर्य और चाणक्य हुआ करते थे, उसी तरह से आज बिहार को फिर एक चाणक्य मिले हैं और फिर जो है चंद्रगुप्त मौर्य चाणक्य है और इस इसके नेतृत्व में जो इनके नेतृत्व में जो है जरूर बिहार एक दिशा देगा पूरा देश को।
nitish kumar जी चाणक्य, क्योंकि लोग फिर ये सवाल करने लगते हैं कि भाई प्रधानमंत्री कौन बनेगा, अगर जीत भी गए विपक्षी दल, लड़ाई हो जाएगी, बहुत सारे चेहरे हैं, mamata banerjee है, nitish kumar है, कांग्रेस कह रहे हैं कि राहुल गांधी ही चेहरा है, ये तमाम बातें, अरविंद केजरीवाल की अपनी अलग राजनीति है, सब मतभेद खत्म हो जाएंगे, आप ये सोच रहे हैं?
देखिए, पूरे देश का आज के दिन पटना के एक अन्य मार्ग, जहां से lalu prasad जी का लड़के श्री tejashvi yadav एवं nitish kumar शंखनाद किए थे, वो तांडव फैलाने वाले, मचाने वाले, धर्म के नाम पर कूटनीति करने वाले, दंगा फसाद करने वाले के खिलाफ।
तो देखिए, 15 विपक्षी दलों की जो बैठक चल रही थी वो बैठक अब खत्म हो चुकी है। अब से कुछ देर बाद साझा प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी, साझा बयान जारी किया जाएगा और तब ये सबके सामने आएगा कि अपनी अपनी शर्तों, अपने अपने एजेंडों के साथ अगर विपक्षी दल एक टेबल पर बैठे हैं तो क्या बीच का रास्ता निकाला गया है, 2024 के लिए क्या बड़ी रणनीति बनी है, क्या कोई एक नया नाम, क्या कोई एक बड़ा नाम सामने आ पाएगा जिस पर तमाम 15 विपक्षी दलों की सहमति बन गई है, क्या संयोजक पर कोई फैसला हो पाएगा। इन तमाम सवालों के जवाब अब से कुछ देर बाद जब प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी उसमें साफ हो जाएगा। लेकिन अभी तक यह कहा जा सकता है कि जो एक कोशिश nitish kumar की तरफ से की गई थी वो कोशिश 15 दलों को एक साथ एक टेबल पर लेकर तो आ गई है। हालांकि उस टेबल पर जो बातचीत हुई उसमें mamata banerjee ने अपने स्टेट की बात रखी, उमर अब्दुल्ला ने जम्मू कश्मीर की बात रखी, अरविंद केजरीवाल अध्यादेश पर कांग्रेस का समर्थन मांगते हुए नजर आए।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें IndiaTV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।